Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Education Hub और मैं हूं ANSHU धीमान। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी जो ये वीडियो है इसमें हम हमारा ऐसे का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट और न्यू टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट भी है। ओके, तो देखिए आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हमारा कोरोना काल का शिक्षा पर प्रभाव। जैसा कि हम सभी जानते हैं, देखिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले यानी कि हमारा जो एसे है उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये कुछ इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको बताना चाहूँगी कि ये जो हमारा टॉपिक है ये आप सभी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अभी कोरोना के चलते हुए कोरोना से रिलेटेड हमारे बहुत सारे टॉपिक्स हैं ऐसे जो कि इम्पॉर्टेंट हैं। ये हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में पूछा जा रहा है और जो है ये हमारे कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें भी पूछे जाते हैं और हमारे इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड, कोरोना से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं जो नेशनल और स्टेट लेवल पर जिन पर कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज कराए जा रहे हैं। तो आज का ये टॉपिक भी कुछ ऐसा ही समझिए, क्योंकि ये भी एक अभी नेशनल लेवल पर यानी कि राष्ट्रीय स्तर पर एक निबंध प्रतियोगिता होने जा रही है जो कि गुरु नानक खालसा कॉलेज यमुनानगर की साइड से ऑर्गेनाइज कराई गई है और इसकी जो लास्ट डेट है वो है आपकी ट्वेंटी थर्ड जून, तेईस जून शाम पाँच बजे तक आप जो है इस एसे को जो है सबमिट करा सकते हैं। तो इसमें जो आपको टॉपिक्स दिए गए हैं उन्हीं में से एक है आपका कोरोना काल का शिक्षा पर प्रभाव। तो ये टॉपिक आपका इम्पॉर्टेंट था, मैं इसीलिए लेकर भी आई हूँ। मैं काफ़ी टाइम से सोच भी रही थी इस पर आपको प्रोवाइड कराने की। तो मैंने मेरे चैनल पे कोरोना से ऐसे ही रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स और स्लोगन्स आपको प्रोवाइड कराए हुए हैं, तो आप मेरे चैनल पर देखिएगा। मेरे चैनल पर जब आप जाएंगे तो उसमें आप एक प्लेलिस्ट में जाएगा, वहाँ पर मैंने एक स्पेशल से जो है कोरोना से रिलेटेड एक फ़ोल्डर बनाया हुआ है जिसमें मैंने आपको कोरोना पर मेरे चैनल पर जितनी भी टोटल अभी तक की वीडियोस बनाई गई हैं वो आपको प्रोवाइड कराई गई है। तो आपको ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ एक वहाँ पर जाके चेक कीजिएगा, सभी वीडियोस आपको वहाँ पर कलेक्ट मिल जाएंगी। ओके, तो अगर आपको मेरी वीडियो ये पसंद आएगी, इसको आप बिना स्किप के एंड तक ध्यान से देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो please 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 friend hit the like button, और अगर अब अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल होने वाला है। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक, कोरोना काल का शिक्षा पर प्रभाव। हम सभी जानते हैं कोरोना वायरस एक वैश्विक महामारी के रूप में विश्व में फैली हुई है। इसने पूरे विश्व को अपने पंजों में जकड़ लिया है। इस समय सभी कोरोना की दूसरी लहर का सामना कर रहे हैं और कोरोना नामक राक्षस का यह रूप पहले से भी भयानक है।
इसके चलते फिर से दुकान, दफ्तर, विद्यालय, सार्वजनिक स्थल सभी पर ताले लगाए गए। सभी क्षेत्रों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ा है, किंतु इस महामारी में शिक्षा पर भी बुरा प्रभाव पड़ा है। दुनिया भर में एक दशमलव छः अरब यानी कि 1.6 अरब बच्चे स्कूल और यूनिवर्सिटी नहीं जा सके। यह दुनिया के कुछ छात्रों का नब्बे फीसदी हिस्सा है। मानव इतिहास में पहली बार वैश्विक स्तर पर बच्चों की जो है एक पूरी पीढ़ी की शिक्षा बाधित हुई है, जिसका असर हमारे आने वाली पीढ़ी पर भी लंबे समय तक रहने की संभावना है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा यहाँ तक का हो गया हमारे जो ऐसे का इंट्रोडक्शन है ना, यानी कि हमारी जो प्रस्तावना होती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, मैंने आप लोगों की हेल्प के लिए ही अपने चैनल पर आपके लिए एक वीडियो प्रोवाइड कराई हुई है, जिसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि आप एक अच्छा और अट्रैक्टिव एसे कैसे लिख सकते हैं। कुछ को जैसे प्रॉब्लम होती है क्योंकि हमारा जो है अब हमारी जो ये ऑनलाइन एजुकेशन का सिस्टम बढ़ गया है, तो हमारे ऑनलाइन कॉम्पिटिशन्स बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज़ कराए जा रहे हैं, जो हमारे स्पेशल डेज़ होते हैं, तो उन पर कुछ स्टूडेंट्स को अब जो है प्रॉब्लम होती है कि हम एक अच्छा निबंध कैसे लिखें, कैसे हम उसकी स्टार्टिंग करें और कैसे हम उसका निष्कर्ष यानी कि कंक्लूज़न करें और पूरा ऐसे हम कैसे लिखना है वो मैंने आपको उस वीडियो में बताया है। वो उस वीडियो का लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उसको ज़रूर देखिएगा। ओके, देन हम हमारे निबंध में एक कोटेशन ऐड करी है हमने, आप चाहें तो इसको स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं, ठीक है। सारे मुल्कों को नाज था अपने अपने परमाणु पर, कायनात बेबस हो गई एक छोटे से कीटाणु पर। छोटे से कीटाणु पर यानी कि कोरोना वायरस पर। कोरोना महामारी के दौरान बच्चे घर पर ही पढ़ाई कर रहे हैं, ऐसे में उनके स्वभाव में भी परिवर्तन आ गया है। स्कूल में बच्चे शिक्षण, स्टडी मटेरियल और सहपाठियों से सीखते थे, किंतु अब यहाँ सीखने की जो स्थिति है अवरोध हो गई है। अब केवल ऑनलाइन शिक्षा के आधार पर ही बच्चों को महज शिक्षा से जुड़े रखने का प्रयास हो रहा है, लेकिन स्कूलों में गरीब तबके के विद्यार्थी भी पढ़ते हैं तथा अधिकांश अभिभावकों के पास एंड्रॉयड मोबाइल तो दूर की बात, घर में टीवी तक नहीं है। अतः राज्य सरकार द्वारा दूरदर्शन पर शिक्षा दर्शन, रेडियो पर शिक्षावाणी और एंड्रॉयड स्मार्टफोन पर स्माइल कार्यक्रम के तहत भी कुछ बच्चे शिक्षा से नहीं जुड़ पा रहे हैं। ये जो हमारी कुछ जो राज्य सरकार है उनके द्वारा जो है बच्चों को उनके लिए शिक्षा को और आसान बनाने के लिए कुछ कार्यक्रम स्टार्ट किए गए हैं, लेकिन कुछ बच्चे इसको भी जो है नहीं मिल पा रही है उनको भी ये जो शिक्षा है। वर्चुअल पढ़ाई के कारण लड़के और लड़कियों के बीच का फ़र्क और गहरा हो गया है। इस फ़र्क को डिजिटल डिवाइड कहा जा रहा है। यह लोगों के बीच का वह फासला है जो इंटरनेट की उपलब्धता से जुड़ा है। खासकर दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ा है। आप जैसा कि न्यूज़ देखते होंगे, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्पेशली आजकल ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, क्योंकि अब जो है उनके एग्ज़ाम्स कैंसिल कर दिए गए हैं, तो उनको जो है अब एग्ज़ाम्स नहीं देने होंगे, उनको ऐसे ही पास करा दिया जाएगा, क्योंकि उनके कुछ विषयों के पेपर स्थगित कर दिए गए थे। जब हमारा कोरोना स्टार्ट हुआ था तब कुछ बच्चों के जो पेपर्स चल भी रहे थे और कुछ पेपर्स रह गए थे, तो लॉकडाउन लगने के कारण उनके उन पेपर्स को जो है कैंसिल कर दिया गया था, आप सभी को पता है, और उनको उन्हीं के बेस पर जो है खुद से मार्क्स दे दिए गए थे। और अब तो दोनों परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं, जबकि यह दोनों कक्षाएं विद्यार्थी जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण काल हैं। इस पर भविष्य और उनके जीवन में आने वाला करियर पूर्ण रूप से निर्भर करता है। अभिभावक अपने बच्चों के आने वाले भविष्य के लिए बेहद चिंतित चिंतित हैं, किंतु जिस प्रकार एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार कोरोना का सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है। ऑनलाइन क्लासेस के जरिए विद्यार्थी इस प्रकार के अनोखे शिक्षा प्रणाली को समझ पाए। लॉकडाउन के दुष्प्रभाव को ऑनलाइन शिक्षा पद्धति से कम कर दिया गया है। केंद्र सरकार ने शिक्षा प्रणाली को विकसित करने हेतु पहले साल की तुलना में इस साल व्यय अधिक किया है, ताकि कोरोना संकट काल के नकारात्मक प्रभाव शिक्षा पर प्रभाव न पड़े। शैक्षणिक लक्ष्यों को हासिल करने के लिए व्हाट्सएप, जूम, टीम जैसी ऐप और जो है गूगल मीट जैसी ऐप भी आप जानते हैं, जो कि मोस्टली अब यूज़ की भी जा रही है, है ना, ऑनलाइन क्लासेस के लिए। और ईमेल का प्रयोग बढ़ गया है, है ना, जिनको इनकी नॉलेज नहीं भी थी, पर अब जो है कुछ लोगों को जो कर भी सकते थे उनको इस चीज़ की बहुत ज़्यादा नॉलेज हो गई है। और कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण डिजिटल माध्यम से अधिक मात्रा में लोग पढ़ाई कर रहे हैं और कम अवधि वाले पाठ्यक्रम भी लोकप्रिय हो रहे हैं। अतः कोरोना वायरस के संकट में शिक्षा को जो नुकसान हुआ उसके सामने ये चीज़ें इतनी मायने तो नहीं है, लेकिन यह कोरोना संकट के भूस में फ़ायदे की एक छोटी सुई तो है ही। सबसे अच्छी बात यह है कि इतने सालों में पहली बार इतने समय सब घर पर साथ रहे। परीक्षा से ज़्यादा शिक्षा महत्वपूर्ण है, शिक्षा वह भी नैतिकता की, जो किसी वास्तविक या वर्चुअल क्लासरूम से नहीं दी जा सकती है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा एसे। I hope आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा और आपके कॉम्पिटिशन्स के लिए, असाइनमेंट्स के लिए और प्रोजेक्ट्स के लिए ये हेल्पफुल ज़रूर होगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है इसको लाइक कीजिए और अगर आपको किसी और टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Stay home, stay safe friends.